जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Karnataka state fire and emergency service online form 2020 के बारे में कि कैसे आपको fireman, fireman driver, driver mechanic and fire station officer पंद्रह सौ सड़सठ पदों का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आप इन पदों के फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहां पर जैसा कि आप चेक कर पा रहे हो, आप लोग इसमें 22 जून 2020 से लेकर 20 जुलाई 2020 तक अप्लाई कर पाओगे। अब यहाँ पर तीनों पोस्ट पर आवेदन करने के लिए आपके सामने अलग-अलग वेबसाइट है। अभी जो आप वीडियो में देख पा रहे हो ये आपकी FIREMEN की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए वेबसाइट है, जिसमें कि मेल कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। फिर आपकी सेकंड जो पोस्ट है वो है आपकी FIREMEN ड्राइवर या फिर ड्राइवर मैकेनिक, इसमें भी मेल कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। और तीसरी जो आपकी पोस्ट है ये है आपकी फायर स्टेशन ऑफिसर, तो यहाँ पर आपको इसमें भी मेल कैंडिडेट को ही आवेदन करना है। तो आपको डिसाइड कर लेना कि आपको इनमें से कौन सी पोस्ट पर अप्लाई करना है। तो इस वीडियो में जो मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूं वो मैं आपको FIREMEN की पोस्ट पर आवेदन करने का प्रोसेस बताने वाला हूं, क्योंकि इसमें जो आपके पद निकाले गए हैं वो बारह सौ बाईस है। और अब यहां पर आपको इस वेबसाइट के ऊपर आकर के क्या करना है, आपको न्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक न्यू विंडो आ जाएगी, जिस इसको मैं एक अन्य टैब के अंदर यहीं पर ओपन कर लेता हूँ। और इस न्यू विंडो के अंदर यहाँ पर आपको अब एक एक करके जानकारी भरनी है। यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं, आपको इन इंस्ट्रक्शन को रीड कर लेना है, जो कि हिंदी एंड कन्नड़ लैंग्वेज के अंदर दोनों में है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ कि अगर कन्नड़ लैंग्वेज का प्रोनाउंसिएशन मेरे से गलत हो रहा है तो इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। तो आपको नीचे आना है और यहाँ पर I agree के ऊपर क्लिक करके सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों अप्लाइंग एज ए, तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर चूज कर लेना है कि डायरेक्ट कैंडिडेट हो या फिर एक्स सर्विसमैन हो। तो यहाँ से हम डायरेक्ट कैंडिडेट सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देते हैं। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल्स की जानकारी आ जाएगी, जो कि अब आपको एक एक करके भरनी है। तो चलिए दोस्तों भरते हैं। You are applying as a, तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट कैंडिडेट देखने को मिल पा रहा है। पोस्ट नेम, तो आपकी पोस्ट नेम यहाँ पर FIREMEN की है, वो आपको चूज कर लेनी है। अगर आप अन्य पोस्ट पर आवेदन कर रहे हो तो उसमें भी सेम प्रोसेस रहने वाला है, बस आपकी पोस्ट का नाम अलग होगा। फिर है एप्लीकेंट फुल नेम। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना पूरा नाम फिलअप करना है और ये नाम आपको दसवीं की मार्कशीट के अनुसार भरना होगा। मदर नेम यानी कि आपकी माताजी का नाम क्या है वो यहाँ पर आपको भरना है। भरने के बाद दोस्तों आपको नीचे देखने को मिलेगा यहाँ पर फादर नेम, तो आपको अपने पिताजी का नाम एंटर करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर ये फिलअप कर देते हैं। फिर आपको यहाँ पर जेंडर देखने को मिल पा रहा है, जो कि इसमें आप देख सकते हो कि मेल कैंडिडेट ही आवेदन कर सकते हैं। Candidate must study Kannada as a educational subject in 10वीं, यानी कि आपके पास 10वीं के अंदर कम से कम जो कन्नड़ लैंग्वेज है वो होनी चाहिए और वो आपने 10वीं तक पढ़ी भी हो। तो अगर आपने पढ़ी है तो यस कीजिए, अगर आप यहाँ पर नो करोगे तो आप देखोगे कि you are not eligible for this post, क्योंकि कन्नड़ लैंग्वेज is must, तो इसलिए यहाँ पर आपको यस कर देना है। यस करने के बाद आती है एड्रेस की जानकारी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर स्ट्रीट का नाम भर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर भरते हैं। एरिया आपका जो भी है वो यहाँ पर आपको भरना होगा। इसके बाद आपकी तालुक यानी कि तहसील कौन सी पड़ती है उसका नाम आपको यहाँ पर फिलअप करना है। ये फिलअप करने के बाद आप यहाँ पर नीचे आओगे, देखोगे डिस्ट्रिक्ट, तो आपकी जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ से आपको चूज कर लेनी है। इसके बाद है स्टेट, तो आपको यहाँ पर कर्नाटका देखने को मिल पा रही है। पिन कोड यहाँ पर आपको अपना फिलअप करना होगा पोस्ट ऑफिस या फिर डिस्ट्रिक्ट का। नेटिव डिस्ट्रिक्ट यानी कि आपकी नेटिव डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, तो यहाँ से हम चलिए ये सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर आती है ईमेल आईडी। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी ईमेल आईडी फिलअप कर देनी है। ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद इस ईमेल आईडी को आपको, आपको दोबारा से डालना है और कंफर्म कर देनी है। फिर आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और इस, इस मोबाइल नंबर को दोबारा से डाल करके कंफर्म करना होगा। आधार कार्ड नंबर, अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना आधार कार्ड नंबर मेंशन कर देना है और ये आपको करना ही होगा क्योंकि ये ऑप्शन कंपलसरी रूप में यहाँ पर ऐड किया गया है। रिजर्वेशन कैटेगरी, तो यहाँ पर आपको कैटेगरी के ऊपर क्लिक करके अपनी कास्ट कैटेगरी चूज कर लेनी है। इसको चूज करने के बाद आप देखोगे कि आपको इस कैटेगरी पर रहते हुए कितनी एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है। हाइट ऑफ द कैंडिडेट, तो कैंडिडेट की हाइट कितनी है वो यहाँ पर आपको सेंटीमीटर के अंदर भरनी है। Weight of the candidate, candidate का वेट कितना है वो यहाँ पर आपको भरना होगा। फिर आता है do you belong to a family of ex serviceman who while in service was permanently disabled और died in action only for ex serviceman child children. अगर आप करते हो तो आपको यस करना है, नहीं तो आपको नो कर देना है। Are you claiming PDP reservation, अगर आप कर रहे हो तो यहाँ पर यस करना है, नहीं तो आपको नो करना होगा। Are you claiming Kannada medium reservation, अगर आप करते हो तो आपको यस करना है, नहीं तो आपको यहाँ पर भी नो सेलेक्ट कर लेना है। फिर आता है are you applying for rural reservation, अगर आप इसके अंडर अप्लाई कर रहे हो तो यस कर दीजिए, नहीं तो नो सेलेक्ट कर लीजिए। Are you a candidate subscribed to Kalyan Karnataka region, अगर आप करते हो तो आपको यस करना है, नहीं तो नो सेलेक्ट कर लेना है। Are you a government employee, अगर आप हो तो आपको यस करना है, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना होगा। Date of birth as S S L C या फिर उसके बराबर मार्क्स कार्ड के अनुसार, बेसिकली आपको 10वीं की यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी है और ये आपको 10वीं की मार्कशीट के अनुसार भरनी होगी। तो चलिए हम यहाँ पर इसको फिलअप कर देते हैं। ये फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और नीचे आकर के आप देखोगे have you been involve in any criminal case, अगर आपके ऊपर कोई क्रिमिनल केस है तो आपको यस करना है, नहीं तो आपको नो सेलेक्ट करना होगा। नो सेलेक्ट करने के बाद आप देखोगे have you been involve in any departmental of inquiry, अगर आप हो तो आपको यस करना है, नहीं तो आपको not applicable choose कर लेना है। Have you been convicted in a criminal case, क्या आप किसी केस के अंदर, क्रिमिनल केस के अंदर दोषी पाई गई हो, अगर पाई गई हो तो आपको यस करना है, नहीं तो आपको नो कर देना है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी कि शैक्षणिक योग्यता, तो are you P U C holder और holder of a equivalent qualification, अगर आप हो तो यहाँ पर यस कीजिए, यस करने के बाद आप नीचे देखोगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो शैक्षणिक योग्यता आपके पास कौन सी है वो आपको चूज कर लेनी है। एसएसएलसी यानी कि दसवीं सीबीएसई से की है या आईसीएसई से की है, एसएससी से की है या फिर स्टेट बोर्ड से की है, तो वही आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। ये चूज करने के बाद आप देखोगे ईयर ऑफ पासिंग, तो आपने किस ईयर के अंदर पास किया वो आपको सिलेक्ट करना होगा। फिर आता है मैक्सिमम मार्क्स, तो आपके मैक्सिमम मार्क्स कितने थे टेंथ में वो यहाँ पर आपको भरना है और उसमें से आपको कितने मार्क्स आए थे वो आपको यहाँ पर भरना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर नीचे आइए और नीचे आकर के आप देखोगे परसेंटेज, तो आपकी परसेंटेज ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ चुकी है। फिर आता है आपका अपलोड your SSLC यानी कि टेंथ या उसके बराबर qualification marks card educational qualification. तो बेसिकली यहाँ पर आपको अपनी जो भी दसवीं की मार्कशीट है वो अपलोड करनी होगी। तो आपको चूज फाइल पर क्लिक करने से पहले देख लेना है कि जो फोटो का साइज है चार सौ इंटू चार सौ होना चाहिए, साइज ढाई सौ के बी के अंडर रहना चाहिए। तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके इसको अपलोड करना होगा। तो चूज फाइल के ऊपर क्लिक कीजिए और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जहाँ पर भी आपकी फ़ाइल है वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है और सिलेक्ट करने के बाद उसको यहाँ से जैसे कि मैं अभी पिक्चर के अंदर जाता हूँ और इस इमेज को डेमो के रूप में सिलेक्ट कर लेता हूँ और ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद अपलोड के ऊपर क्लिक कीजिए। अपलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद आप देखोगे SSLC mark card uploaded successfully, यानी कि सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है और वो यहाँ पर आ जाएगा। ये मैंने डेमो के रूप में किया है इसलिए आप यहाँ पर ये फोटो चेक कर पा रहे हो। फिर आता है एक्सेप्टेबल आइडेंटिटी कार्ड्स, तो यहाँ पर आप देख लीजिए select the uploading identity card, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और कौन सा आप आइडेंटिटी आइडेंटिटी कार्ड देना चाहते हो आपको चूज करना है। PAN card, service ID card, bank passbook with photograph या फिर ड्राइविंग लाइसेंस। तो चलिए हम यहाँ से पैन कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर जो भी आपने आईडी ऊपर चीज चूज किया है उसका जो नंबर है वो आपको यहाँ पर देना होगा। इसको देने के बाद आप यहाँ पर नीचे देखोगे इमेज डिटेल्स, तो यहाँ पर दोस्तों अब आपको अपना फोटो अपलोड करना है। इसका जो फॉर्मेट है और जो साइज है वो आप यहाँ पर देख सकते हो और किस किस फॉर्मेट के अंदर ये अप्रूव किया जाएगा वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो आपको इसको भी सिंपली तरीके से चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका फोटो है वो आपको सिलेक्ट करना है और उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको अपलोड के ऊपर क्लिक करना है और आप देखोगे फोटो अपलोडेड सक्सेसफुली, तो आपका फोटो अपलोड हो चुका है। फिर इसके बाद आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका सिग्नेचर है उसको सिलेक्ट करना है और ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद अपलोड के ऊपर क्लिक करना है। अपलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका सिग्नेचर आ जाएगा। फिर upload your identity card as specified mention in the notification. यहाँ पर दोस्तों अब आपको अपना जो आईडी आपने चूज की है, पैन कार्ड या कोई भी अन्य, वो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर अपलोड करनी होगी। फिर यहाँ पर दोस्तों आपका जो फोटो है और सिग्नेचर है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो इसके बाद जितनी भी जानकारी आपने यहाँ पर भरी है इन सभी जानकारी को आपको एक एक करके अच्छे से चेक कर लेना है और अगर आपको लगता है कि कहीं पर कोई जानकारी गलत है तो आप उसको सही कर लीजिए, नहीं तो नीचे आकर के पूरी तरीके से श्योर होकर के सबमिट के ऊपर क्लिक कर दीजिए। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको आपके फॉर्म का प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। तो आपको सभी जानकारी को कंफर्म करके नीचे आकर के सेव के ऊपर क्लिक करना है और सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर देखोगे कि आपके सामने एक न्यू इंटरफेस आ जाएगा, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको आपका एप्लीकेशन नंबर और जो अन्य जानकारी वो मिल चुकी है। अब आपको चूज करना है कि आप किस माध्यम से अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जमा करना चाहते हो। तो यहाँ पर आपका अकाउंट भी क्रिएट हो चुका है, तो हम ऑनलाइन बैंक पेमेंट के ऊपर क्लिक करते हैं। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको एक नया इंटरफेस देखने को मिलेगा, जिसके माध्यम से आपको अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जमा करनी है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए पे विद, यानी कि किसके माध्यम से आप जमा करना चाहते हो, debit card, credit card, debit card other bank का या फिर एचडीएफसी का नेट बैंकिंग। तो आप जिस भी माध्यम से करना चाहते हो वही आपको चूज करके card number, name on card, month, year, CVV और कोड डाल करके पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप आपके, आप अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जमा कर दोगे तो आपको इसी वेबसाइट के ऊपर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा और यहाँ से आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले पाओगे। इस प्रकार से दोस्तों आप Karnataka state fire and emergency service various post online form या फिर FIREMEN पोस्ट का फॉर्म फिलअप कर पाओगे। I hope ये जो प्रोसेस है वो आपको पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ उस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।